आज एक नया वीडियो में आपका स्वागत है मैं आज आपको ले चलता हूं मा किचिन जो पस्षी मंगल के दुआरा चलाया गया एक योजना है और उस पे देखेंगे कि कैसा खाना एबलेबल होता है जाड़कन में जो मुख्यमत्री दाल भात योजना है उससे बेटर है या उसी के जैसा खाना है ओके तो वीडियो में बने रहें देखिए ममता दीदी का फोटो है और यही है मा कैंटीन योजना आज में एक जरूरी काम से बाहर आया था तो सोचा कि मैं मा कैंटीन में जाकर खाना खाता हूं अब देख सकते हैं यहां पर भीण काफी ज्यादा है क काफी लोग यहां ही कत्रित होते हैं खाना खाने के लिए और काफी अच्छा है अब वीडियो में बने रहें देखते हैं कैसे लोग यहां पर खाना खाते हैं और कितना टीस्टी खाना एबलेबल होता है उसके बारे में बात करेंगी भीण काफी जादा है सो कंटीनिव इन अब देख सकते हैं पे लोग खा भी रहा हैं और एंजोई कर रहा हैं फूड को सो मैं भी आया हूँ फूड को एंजोई करने के लिए देखिये काफी नेट रर्क लेन एरिया है और लोग काफी मज़े से खा रहे हैं लाइन जोके काफी लंबा है थोड़ा सा टाइम लगेगा बट नोईस हुआ यह जो पूरा आप एरिया देख रहे हैं यह स्पेशल लोगों को खाने के लिए ही बनाया गया है लोगों को खाने के लिए नहीं मतलब लोग यहां आप आराम से बैठ कर खाना खा सकते हैं एरिया काफी बड़ा है और नीट अड़ क्लीन है बंगाल में इस तरह सुविदाएं काफी अच्छे से दिये जाते हैं आप देख सकते हैं बैठने का यह बैवस्ता नहीं है लेकिन जमीर इतना साफ है कि आप कहीं भी बैठ कर खाना को खा सकते हैं आप देख सकते हैं किस तरह खाना बितरन किया जाना जो काफी सिस्टेमेटिक वे में हैं कोई धक्का मुक्की नहीं सब आराम से लेख खाना अपना खाना लेकर फुड को एंजॉय कर रहे हैं सब्सक्राइब के बाद मैं अपने मंजिल तक पहुंच चुका हूं और आप देख सकते हैं दीदी किस तरह खाना प्रोप सर्व कर रही है जो वाके में एक बहुती अच्छा काम है आप दीदी के लिएक लाइक जरूर करें अब मेरी बारी हलकस्ट हलकस्ट बस थैंक्यो दीदी तो फाइनली मुझे खाना मिल चुका है और मैं इसको अब इन्जॉइ करूंगा तो नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करें और मैं अबली वीडियो में कुछ नया दिखाने का कोसिस करूंगा चुकि मैं अंडा नहीं खाता हूं इसलिए मैंने अंडा नहीं दिया है और आप देख सकते हैं यह मेरे कुछ दोस्त लोग है जो फुड को एंजॉइ कर रहे हैं और बिज खा रहे हैं ओके मेरे वीडियो लेक लाइक करें तैंक्यू